चैप्टर टू देख रहे हैं एसिड बेसेस और सॉल्ट्स। एसिड बेसेस और सॉल्ट्स के क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे। ये 2015 के दो मार्क्स के क्वेश्चन है शॉर्ट टाइप। आपको बताना है एसिड जो इन सब में है, name the acid present in the following. तो टोमेटो में आपका ऑक्सैलिक एसिड है, विनेगर में आपका एसिटिक एसिड है और टैमरिंड, टैमरिंड क्या होता है? इमली, उसमें टार्टरिक एसिड है। 15 एमएल पानी वाटर और 10 एमएल सल्फ्यूरिक एसिड को मिक्स किया गया एक बीकर में। आपको बताना है मेथड, तरीका जो आपको फॉलो हो करना है रीजन के साथ, और प्रोसेस को कहते क्या है। तो जो एसिड है उसको बड़ा स्लोली, बहुत आराम से पानी में मिक्स करना है ताकि कोई स्प्लैश ना हो। जो रिएक्शन है वो बहुत बहुत ज़्यादा एक्सोथर्मिक होता है, बहुत ज़्यादा ज़्यादा हीट निकलती है इसमें। इसका मतलब यह है कि आपको बहुत कांस्टेंट कूलिंग करनी पड़ेगी इसमें। इस प्रोसेस को आप कहते हैं डाइल्यूशन। सल्फ्यूरिक एसिड बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, उसमें पानी को बहुत हल्के से मिलाना पड़ता है क्योंकि ये एसिड बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड है, तो हल्के हल्के से मिलाएंगे तो सल्फ्यूरिक एसिड का जो, जो उसकी पावर है कह सकते हैं, या उसकी जो इंटेंसिटी है वो कम होगी, या इसी को हम डाइल्यूशन कहते हैं। एक्सप्लेन हाउ एंटासिड वर्क्स, किस तरीके से एंटासिड काम करता है। आपने देखा होगा बहुत मसालेदार अगर आप खा लेते हैं या आपको कोई जैसे मूंगफली से एनर्जी है, कईयों को अंडे से होती है, वो खाते ही साथ उनके पेट में एसिड फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो खट्टापन, कई लोगों के मुंह में भी खट्टापन आता है। तो जो हाइपर एसिडिटी है वो इसलिए होता है क्योंकि जो पेट में हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, क्योंकि अपने पेट को गलाता या डिजेशन यही करता है, खाने को, खाने को जो गलाता है, तो अगर एक हाइड्रोक्लोरिक बहुत ज़्यादा पैदा हो रहा है तो हाइपर एसिडिटी होती है। तो एंटासिड जो होता है उसका नेचर होता है बेसिक, तो ये इस एसिड को न्यूट्रलाइज करता है और आपके पेट में जो जलन है या जो खट्टापन है उसको, इस हाइपर एसिडिटी को दूर करता है। Define olfactory indicators, name two substances which can be used as olfactory indicator. Olfactory indicator क्या है और दो ऐसे सब्सटेंस बताइए जिनको यूज किया जा सकता है ओल्फैक्टरी इंडिकेटर की तरह। पहले इसका जवाब देख लेते हैं। वो सब्सटेंस जिनके स्मेल, जिनकी जो खुशबू या बदबू कहे, वो चेंज होती है एसिडिक या बेसिक सॉल्यूशन में। इनको हम ऑलफैक्ट्री इंडिकेटर कहते हैं। जैसे आपका ओनियन हो गया या वनीला हो गया, प्याज वनीला, इस तरीके से ये आपके ऑलफैक्ट्री इंडिकेटर्स होते हैं। अब इसमें बताना है कौन से स्ट्रॉन्ग एसिड है आपके, तो इसमें स्ट्रॉन्ग एसिड जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया सल्फ्यूरिक एसिड और साथ में आपका एच एन ओ थ्री, ये आपके स्ट्रॉन्ग एसिड है। A white colored powder is used by doctors for supporting fractured bones. आपके अगर बाई चांस कोई फ्रैक्चर हो जाता है तो उसके ऊपर एक प्लास्टर जैसा कुछ लगाया जाता है, हार्डन मटेरियल, जिससे आपका वो पोर्शन सीधा रहता है तो हड्डी जुड़ जाती है। आपको केमिकल नाम बताना है, फॉर्मूला बताना है इस पाउडर का। और जब ये वाइट पाउडर को मिक्स किया जाता है पानी के साथ, वाटर के साथ, एक हार्ड सॉलिड मास में, एक हार्ड सॉलिड मास पैदा होता है। तो आपको बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन लिखना है इस चेंज के लिए। ये है कैल्शियम सल्फेट। देखिए ये कैल्शियम सल्फेट है और क्योंकि पानी है आधा तो इसको हम कहते हैं कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। तो कैल्शियम सल्फेट और ये जो हेमीहाइड्रेट है, जब इसको पानी के साथ मिलाया जाता है तो ये बनता है C S O four dot two H two. और यही आपके हार्डन्ड, जैसे कहा कि सब आपके फ्रैक्चर बोन को सपोर्ट करने के लिए जो कलर्ड पाउडर है, वाइट कलर्ड पाउडर, वो यूज होता है। एक्सप्लेन करना है जो dilute H two hydrochloric H C L का एक्शन है, या कहें कि केमिकल इक्वेशन क्या होगी उसका, मैग्नीशियम रिबन के साथ, सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ, और जो अंडे अंडे के ऊपर का जो शेल होता है मोस्टली कैल्शियम का बना होता है, तो क्रश्ड एग शेल्स का। तो हाइड्रोजन, जैसे पहले शुरुआत करते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड को मैग्नीशियम के साथ कंबाइन करते हैं, तो इससे क्या होगा, M G C L two बनेगा, हाइड्रोजन गैस लिबरेट होगी, तो हम कह सकते हैं हाइड्रोजन गैस बनती है इसमें। जब सोडियम हाइड्रोक्साइड को हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ कंबाइन करेंगे तो सोडियम और क्लोराइड मिलकर सोडियम क्लोराइड यानी कि सॉल्ट बना लेंगे, बाद साथ में पानी बन जाएगा, यानी सोडियम क्लोराइड और वाटर बनेगा। जब जो क्रस्ट क्रश्ड एग शेल है ये कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, सी ए सी ओ थ्री का। अब ये जब रिएक्ट करता है एच सी एल के साथ, मतलब हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ, तो कैल्शियम कार्बोनेट क्या बनाता है, ये सी ए सी एल टू बनाएगा और साथ में आपका एच टू और सी ओ टू लिबरेट होगा। तो ये जो क्रस्ट या टूटा हुआ एग शेल जब रिएक्ट करता है डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ, ये आपको एक ब्रिस्क एफरवेसेंस देता है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही होती है उससे। ब्रिस्क एक्सर से आप ये समझिए दूधिया फ्यूम निकलते हैं, ये समझ सकते हैं। State reason for the following statement, in statement के रीजन बताने हैं। टैप वाटर, जो टैप वाटर होता है, जैसे अगर आप नल खोलें तो उसमें से जो पानी आता है वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है, जबकि अगर डिस्टिल्ड वाटर खोलें तो वो कंडक्ट नहीं कर, करता। इसका कारण क्या है?
देखिए टैप वाटर, एक नॉर्मल वाटर जो हम, हमारे घर पे आ रहा है उसमें आयंस होते हैं, जो अगर आयंस है, फ्री आयंस है, तो अपने बनी बात है कि वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करेंगे। लेकिन अगर हम डिस्टिल्ड वाटर की बात करें, इसमें आयंस नहीं होते, और जब आयन नहीं होंगे तो कंडक्शन नहीं होगा इलेक्ट्रिसिटी का। Dry hydrogen chloride gas does not turn blue litmus red, whereas dilute hydrochloric acid does. अगर आप हाइड्रोक्लोरिक क्लोराइड गैस ले जो ड्राई है, वो तो टर्न नहीं करती ब्लू को रेड में, जबकि डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड कर देता है। Dry hydrochloric dry dry hydrochloride या ड्राई एचसीएल, फिर से यही बात आती है कि ये आयंस फॉर्म नहीं कर रहे, लेकिन एचसीएल अगर आप इसकी बात करें डाइल्यूट एचसीएल की, तो H प्लस और Cl माइनस अलग अलग आयन प्रोड्यूस कर रहे हैं, इसीलिए ये ब्लू को रेड में चेंज कर देते हैं। During summer season a milkman usually adds a very small amount of baking soda to fresh milk. गर्मी के समय जब टेम्परेचर होता है बाहर एनवायरनमेंट में, तो जो मिल्कमैन है जो दूध सप्लाई करते हैं वो थोड़ा सा एक बेक, थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाल देते हैं फ्रेश मिल्क। तो बेकिंग सोडा ये मिल्क को लैक्टिक एसिड, देखिएगा मिल्क चेंज होता है लैक्टिक एसिड में, और जैसे ही मिल्क लैक्टिक एसिड में चेंज होगा आपको समझ में आ जाएगा कि मिल्क खराब हो रहा है, सौर हो रहा है। तो बेकिंग सोडा उससे थोड़ा सा बचाता है, इसलिए ये काम होता है। For a dilution of acid, acid is added into water and not water into acid. अगर किसी भी कॉन्सेंट्रेटेड एसिड को डाइल्यूट करना है तो एसिड को पानी में डाला जाता है, ना कि जो पानी है उसको एसिड में डाला जाता है। उसका कारण यह है कि अगर आपने पानी को एसिड में डाला तो बहुत एक्सोथर्मिक हो जाएगा, तो इसीलिए वाटर को ऐड किया जाता है एसिड में बहुत स्लोली, बहुत धीरे धीरे और कांस्टेंट कूलिंग के साथ। Ammonia is a base but does not contain hydroxyl group. Ammonia आप कह रहे हैं कि ये तो बेस होता है लेकिन इसमें हाइड्रोक्सिल ग्रुप तो है नहीं। देखिए अमोनिया जब पानी के साथ डिसॉल्व होता है तो ये बनाता है H प्लस, इसीलिए ये बेसिक नेचर है, इसका नेचर बेसिक है ना, इसमें हाइड्रोक्साइल ग्रुप नहीं है तब भी। Write the chemical formula of hydrated copper sulfate and anhydrous copper sulfate. Give, giving an activity illustrate how these are interconvertible. पहले तो आप केमिकल फॉर्मूला बताएंगे हाइड्रेटेड कॉपर सल्फेट और एनहाइड्रस कॉपर सल्फेट का। उसके बाद आपको केमिकल नेम और फॉर्मूला लिखना है प्लास्टर ऑफ पेरिस और जिप्सम का। तो देखिए पहले है आपका CuSO4, ये वाली इसकी बात कर लेते हैं। CuSO4.5H2, ये आपका हाइड्रेटेड कॉपर सल्फेट होता है, ये पहला वाला CuSO4 कॉपर सल्फेट के साथ डॉट पाँच एच टू है, ये आपका हाइड्रेटेड कॉपर सल्फेट है। और जो ये CuSO4 है आपका, केवल CuSO4, ये आपका एनहाइड्रस, एनहाइड्रस कॉपर सल्फेट है। उसके बाद आप एक्टिविटी बताएंगे, तो एक्टिविटी कुछ इस तरीके से है। आप एम बता रहे हैं कि आपको बताना है या शो करना है crystalline salt contains water of crystallization, यानी क्रिस्टलाइन, ये एक्टिविटी इस तरीके की है कि हमको बताना है क्रिस्टलाइन सॉल्ट में वाटर क्रिस्टलाइजेशन वाले वाटर होते हैं किस तरीके से समझिएगा। पहले तो आप यहां से शुरुआत करेंगे CuSO4.5H2, इससे ये ब्लू विट्रियल कलर साफ का इसका ऑब्जर्वेशन होगा हमारा। बॉइलिंग ट्यूब होगा, बर्नर होगा, कॉर्क होगा, डिलीवरी ट्यूब होगा, टेस्ट ट्यूब होगा, क्लैम्प स्टैंड होगा। अब क्या करेंगे, कुछ ग्राम आप ये CuSO4.5H2O यानी कि आप हाइड्रेटेड कॉपर सल्फेट लेंगे एक बॉइलिंग ट्यूब में जो क्लैम्प स्टैंड के साथ फिट होगी, उसका कलर ऑब्जर्व करेंगे। अब उसके बाद फिट करेंगे कॉर्क को, इसके कॉर्क के साथ इसको फिट करेंगे और डिलीवरी ट्यूब के साथ। डिलीवरी, डिलीवरी ट्यूब आपका बेंट होगा, दो राइट एंगल ऐसे और ऐसे करके राइट एंगल होगा, और वो जाके एक टेस्ट ट्यूब में जाएगा, इस जगह टेस्ट ट्यूब में। अब देखिएगा कि हीट क्रिस्टल आपका बॉयल हो रहा है इन बॉइलिंग ट्यूब। अब आप देखिए जो वेपर कंडेंस हो रहे हैं वो आपके टेस्ट ट्यूब में जाएंगे। अब ये कूल करेंगे क्रिस्टल को और उसके बाद हम थोड़े ड्रॉप डालेंगे इसमें पानी के। ऑब्जर्वेशन ये है कि जो वाटर वेपर यहाँ कलेक्ट हुआ, मतलब वाटर वेपर्स कंडेंस हो जाते हैं टेस्ट ट्यूब में और उसका कलर ब्लू क्रिस्टल का चेंज हो जाता है व्हाइट में। अब जब हम पानी डालते हैं एनहाइड्रस कॉपर सल्फेट में तो वो चेंज हो जाता है ब्लू, अपने आप ब्लू में अगेन। तो केमिकल रिएक्शन क्या होगा, ये ब्लू है आपका CuSO4.F5H2O, इसको हीट किया तो कॉपर सल्फेट बनता है जो व्हाइट कलर का है, और यहां पर आपका वाटर लिबरेट होगा। कंक्लूजन क्या है इसमें, जो क्रिस्टलाइन सब्सटेंसेस होते हैं उनमें वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन होता है, वो जैसे हीट करेंगे वो लूज हो जाता है, और जब हम वाटर इस कॉपर सल्फेट में डालेंगे जब तक ये सैचुरेटेड सॉल्यूशन ना बन जाए, इसका कूल करेंगे तो कन्वर्ट हो जाएगा CuSO4.5H2O क्रिस्टल्स में, और ये आपको ये बता रहा है कि दोनों आपस में इंटर कन्वर्टेबल है, एक दूसरे में चेंज हो सकता है, दूसरा पहले में चेंज हो सकता है। तो CuSO4.half H2O यहाँ पर जैसे हमने बात की, ये कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्राइट होता है, हाइड्रेट, और ये CuSO4.2H2O ये कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट होता है।
State the chemical properties on which the following uses of baking soda are based. कौन सी केमिकल प्रॉपर्टी है जिसपे ये baking use use baking soda का बेस्ड होता है, जैसे एज एन एंटासिड। पहली चीज तो ये है कि ये बहुत वीकली बेसिक होता है नेचर में, और ये हाइपर एसिडिटी जो होती है पेट में उसको ये न्यूट्रलाइज करता है। दूसरे की बात करें as a soda acid fire extinguisher, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड लिबरेट करता है एच टू एस ओ फोर के साथ, और ये आग को बुझाने के काम में आता है। To make bread and cake soft and spongy, again ये कॉपर कार्बन डाइऑक्साइड लिबरेट करता है हीटिंग पे, तो इससे जो ब्रेड और केक है वो सॉफ्ट और स्पॉन्जी हो जाती है। अगला है how is washing soda obtain from baking soda, write balance chemical equation. तो देखिएगा NaHCO3 इसको हीट करेंगे तो Na2CO3 carbon dioxide और वाटर बन रहा है। तो बेकिंग सोडा को जब हीट करेंगे तो आपको ये सोडियम बाइकार्बोनेट देगा। बेकिंग सोडा को हम जब हीट करेंगे तो ये सोडियम बाइकार्बोनेट देगा, और जब उसका क्रिस्टलाइजेशन होगा तो वो हाइड्रेटेड वॉशिंग सोडा बनाएगा, जो आप यहां पर देख रहे हैं। Name the natural source of each of the following acid, मतलब नेचुरली ये कहाँ कहाँ मिलते हैं आपको। सिट्रिक एसिड हो गया या आपका ऑक्सैलिक एसिड हो गया, लैक्टिक और टार्टरिक एसिड। तो सिट्रिक एसिड अब नींबू में, लेमन में, ऑरेंज में मिलेगा। ऑक्सैलिक एसिड आपको गुआवा और टोमेटोज में मिलेगा, टोमेटोज यानी कि टमाटर, और गुआवा का मतलब है अमरूद। लैक्टिक एसिड आपको कर्ड में मिलेगा, कर्ड जो सॉर मिल्क जिसे कहते हैं, दही। टार्टरिक आपको टैमरिंड में मिलेगा। टैमरिंड क्या है? इमली। एक स्टूडेंट ने डिटेक्ट किया कि जो पीएच है चार unknown solution A B C D का, वो ग्यारह, पांच, सात और दो है। आपको नेचर बताना है सॉल्यूशन का। देखिए ए आपका बेसिक है, एक आप लेके एक से लेकर चौदह तक चले जाइए, है ना, और सात यहाँ बीच में है, यहाँ पर और यहाँ पर आपके वेरी इस तरीके से करता है। तो ए क्योंकि आपका ग्यारह है तो वह बेसिक है, ए इज बेसिक। बी आपका हुआ एसिडिक, क्योंकि बी पांच है, यहाँ पर पांच है, यहाँ ग्यारह है, तो ये आपका ए आपका एसिडिक, ए बेसिक हुआ, बी आपका एसिडिक हुआ, सी आपका क्योंकि सी बिल्कुल यहां लाई कर रहा है सेवन पे, तो ये, ये आपका न्यूट्रल हुआ, और डी आपका क्योंकि डी अगेन दो पे आ गया तो ये फिर से एसिडिक हो गया, डी आपका एसिडिक हो गया, यहां पर दो।
Give the constituents of baking powder. Baking powder में क्या होता है? Why cake और bread swells on adding baking powder, write chemical equation. क्यों आपके बेकिंग पाउडर डालते हैं, डालते ही जो ब्रेड्स हैं और केक है वो स्वेल हो जाते हैं, यानी फूल जाते हैं। पहले बेकिंग सोडा में क्या होता है देखिएगा, इसमें सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट होता है और साथ में टार्टरिक एसिड होता है। और यहाँ पर क्यों ये फूलते हैं? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड लिबरेट होती है। देखिए, देखिए N A H C O three जब इसको हीट किया गया तो N A two C O three साथ में कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही है, वाटर निकल रहा है, तो इस सी ओ टू के कारण ये फूल जाते हैं, बेक हो जाते हैं। Equal length of magnesium ribbon are taken in two test tubes A and B. H2SO4 is added to test tube A and H2CO3 is in test tube B in equal amount. Magnesium ribbon लिया गया इक्वल लेंथ का और दो टेस्ट ट्यूब में, एक में एच टू एस ओ फोर डाल दिया गया, एक में एच टू सी ओ थ्री डाल दिया गया। आपको आइडेंटिफाई करना है, बताना है टेस्ट ट्यूब विगरस एक्शन। तो क्या ये विगरस एक्शन होगा? तो आप इसका उत्तर देंगे हाँ, ये विगरस एक्शन होगा। और बी आपको रीजन देना है कि क्यों ऐसा होगा। क्यों? क्योंकि सल्फ्यूरिक एसिड बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड है। फिर उसके बाद है name the gas liberated in both the tubes, how will you prove its liberation. दोनों ही में हाइड्रोजन निकलेगी, हाइड्रोजन गैस। अगर आप एक बर्निंग कोई जलता हुआ स्प्लिंटर रख दे गैस के पास तो वो पॉप साउंड के साथ बम करेगा। इसका मतलब ये है कि वाकई में हाइड्रोजन निकल रही है। फिर उसके बाद है आपको केमिकल इक्वेशन लिखने हैं, तो वो होगा मैग्नीशियम में आप एच टू एस ओ फोर मिलाएंगे, मैग्नीशियम सल्फेट बनेगा, हाइड्रोजन लिबरेट होगी। मैग्नीशियम में आप एच टू एस ओ थ्री मिलाएंगे, मैग्नीशियम कार्बोनेट बनेगा, हाइड्रोजन लिबरेट होगी। Out of the two acid taken above, जो हमने लिए एच टू एस ओ थ्री और एच टू एस ओ फोर, इन दोनों में which one will have lower pH value. अब देखिए ए यानी कि एच टू एस ओ फोर इसका लोअर पीएच वैल्यू होगी और बी यानी कि लोअर एच प्लस कॉन्सेंट्रेशन, तो बी में देखेंगे कि एच टू सी ओ थ्री में लोअर कॉन्सेंट्रेशन होगा एच प्लस का। How will you test for the gas which is liberated when hydrochloric acid react with an active metal? आप कैसे टेस्ट करेंगे कि जो गैस लिबरेट हुई है, निकली है हाइड्रोक्लोरिक एसिड से, एक्टिव मेटल के साथ वो रिएक्ट कर रही है। तो आप क्या करेंगे, एक जो गैस के सामने एक मैच स्टिक रख सकते हैं, अगर वो पप करके ऐसे करके साउंड के साथ बर्न करेगी तो आप बोल सकते हैं कि ये हाइड्रोजन है।
Write the name given to bases that are highly soluble in water. जो बेसेस बहुत आसानी से, बहुत आराम से पानी में सॉल्युबल हो जाते हैं, मिक्स हो जाते हैं, वो उनको क्या नाम दिया गया है, एग्जाम्पल भी देना है। उनको हम कहते हैं एल्कली। जैसे एग्जाम्पल है sodium hydroxide. How is tooth decay related to pH, can it be prevented? जो दांत है वो घिसते हैं डीके, या उसमें कैविटी वगैरह बन जाती है, तो वो पीएच से कैसे रिलेटेड है? देखिए, जितना कम पीएच होगा, यानी कि जितना ज़्यादा चीज़ें एसिडिक होने वाली है, आपका टूथ डीके उतना जल्दी होगा, दांत उतने जल्दी घिसेंगे, क्योंकि एसिड रिएक्ट करता है C A three P O four से, और ये आपके टूथ डीके के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अब इसके लिए क्या कर सकते हैं आप कि जैसे ही आप खाना खाएं, आप उसके बाद या तो ब्रश कर लें या बस अच्छी तरीके से कुल्ला कर लें, गार्गल कर लें, ताकि अगर कोई एसिडिक कंटेंट है तो वो निकल जाए। How does bee sting cause pain and irritation? जब एक मधुमक्खी काटती है तो बहुत पेन होता है, बहुत ज़्यादा पेन होता है, और वो उस जगह, वो जगह फूल भी जाती है। Rubbing of baking soda on the sting area gives relief. अगर इसी जगह पे जहां पर काटा है मधुमक्खी ने, अगर उस जगह पे आप बेकिंग सोडा थोड़ा सा लगा दें तो रिलीफ मिलता है। तो ये जब बी काटती है तो यहाँ पर एक फॉर्मिक एसिड बनता है, और जो बेकिंग सोडा होता है वो क्या है, वो तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट होता है, वो इस एसिड को न्यूट्रलाइज कर देगा, तो उससे आपको थोड़ी रिलीफ मिल जाएगी। एक व्हाइट पाउडर को ऐड किया जब ब्रेड बेक कर रहा है और केक ब्रेड कर रहा है, बेक कर रहा है, और ये बड़े सॉफ्ट और बड़े फ्लफी से हो गए। आपको नाम बताना है इस पाउडर का, मेन इंग्रेडिएंट्स बताने हैं, कॉन्स्टिट्यूएंट बताने हैं, फंक्शन बताना है हर एक इंग्रेडिएंट का, और आपको केमिकल रिएक्शन भी बताना है जब पाउडर को हीट किया गया बेकिंग के समय। पहली चीज़ तो इसका उत्तर बेकिंग पाउडर होगा। अब देखिएगा ये जो N A H C O three है, जब इसको हीट किया गया तो N A two C O three बना, साथ में कार्बन डाइऑक्साइड भी लिबरेट हुई, ये बड़े रिस्पॉन्सिबल है, और वाटर बना। तो इसमें ये जो बेकिंग पाउडर है इसमें क्या होता है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और साथ में टार्टरिक एसिड। जब सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट ये इसको आप हीट करते हैं तो आपको कार्बन डाइऑक्साइड मिलेगा, जो इसको केक को फ्लफी और सॉफ्ट बनाता है। टार्टरिक एसिड क्या करता है, ये कम करता है, ये न्यूट्रलाइज करता है। जो ये सोडियम कार्बोनेट बन गया ना, इसकी बिटरनेस को कम करने के लिए टार्टरिक एसिड यूज होता है। Sodium hydrogen carbonate is a basic salt. आपको जस्टिफाई करना है स्टेटमेंट की क्या ये, ये स्टेटमेंट है कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट एक बेसिक सॉल्ट है। How it is converted into washing soda, कैसे इसको कन्वर्ट करते हैं वॉशिंग सोडा में, एक्सप्लेन भी करना है।
देखिए सोडियम, पहले तो ये समझ लीजिए NaHCO3, जब ये सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को हीट किया जाता है तो आपका Na2CO3 साथ में आपका CO2 और H2O। तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट ये एक, एक ऐसा सॉल्ट है सोडियम, सोडियम हाइड्रोक्साइड का, यानी कि ये स्ट्रॉन्ग बेस है, और कार्बोनिक एसिड का जो कि वीक एसिड, इन दोनों का कॉम्बिनेशन है ये। तो इसलिए बेस, ये एक बेसिक सॉल्ट है और इसको कन्वर्ट किया जाता है वॉशिंग सोडा में जब हम हीट करें, साथ में उसका को क्रिस्टलाइज किया जाता है। आपको एक एक्टिविटी बतानी है डायग्राम के साथ ताकि आप इलस्ट्रेट कर सकें, बता सकें जो रिएक्शन है मेटल कार्बोनेट का और मेटल बाइकार्बोनेट का एसिड के साथ प्रोड्यूस करता है ये कार्बन मोनोक्साइड। क्या रिलेवेंट इक्वेशन होंगे इस रिएक्शन के, और आपको दो फॉर्म बताने हैं, एनी टू फॉर्म जिसमें कैल्शियम कार्बोनेट नेचर में मिलता है। तो शुरुआत करते हैं। एम हमारा है कि ये बताना है कि एसिड रिएक्ट करता है मेटल कार्बोनेट से ताकि कार्बन मोनोक्साइड निकले। जो हमें मटेरियल रिक्वायर्ड होंगे वो है कैल्शियम कार्बोनेट यानी कि मार्बल चिप्स और बॉटल, वोल्फ बॉटल, साथ में thistle funnel, dilute hydrochloric acid, gas jar चाहिए, एक मैच बॉक्स चाहिए, डिलीवरी ट्यूब जो बेंट हो दो राइट एंगल पे, इस तरीके से ये दो एंगल बेंट है यहाँ पे, और लाइम वाटर। तो इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले आप मार्बल चिप्स लीजिए, इस यहाँ पर वोल्फ बॉटल कहते हैं इसको, और इसको ये सारा अपरेटस आप इस डायग्राम की तरह बना दीजिए। ये आपका थिसल फनल है, ये वोल्फ बॉटल है, यहाँ पर डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड इसमें जाएंगे, इसमें कैल्शियम कार्बोनेट है, फिर आगे यहाँ पर आपको CO2 मिलेगी, यहाँ पर लाइम वाटर बनेगा, और फिर उसके बाद आप देखेंगे मैच स्टिक से चेक कर सकते हैं CO2 है। तो ये रिएक्शन है कैल्शियम कार्बोनेट का dilute dilute sulphur hydro hydrochloric acid ताकि कार्बन मोनोक्साइड गैस निकले, जो आपके लाइम वाटर को मिल्की कर देती है और साथ में एस्टिंग, अगर कोई माचिस है उसको एक्सटिंग्विश कर देती है, उसको, उसको बुझा देती है। तो आगे हम करने क्या वाले हैं, डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड ऐड करेंगे थिसल फनल को लेके, फिर गैस जो लिबरेट होगी उसको गैस जार में लेंगे और उसका अपवर्ड डिस्प्लेसमेंट जो एयर का है उस तरीके से उसको कलेक्ट कर लेंगे। अब मैचस्टिक जो गैस जार है उसके सामने हम रखेंगे जला के और अपने ऑब्जर्वेशन देखेंगे, और अब जो गैस निकली है उसको लाइम वाटर से पास करेंगे, फिर हम ऑब्जर्वेशन देखेंगे। तो ऑब्जर्वेशन क्या निकले, जो बर्निंग मैच स्टिक है वो बुझ जाएगी क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड ना ही कंबस्टिबल है ना ही सपोर्टर है कंबशन का, और लाइम वाटर जो मिल्की बन गया विल टर्न मिल्की, क्यों? क्योंकि इसमें एक इनसॉल्युबल कैल्शियम कार्बोनेट तैयार हो जाएगा। इसको हम टेस्ट कर सकते हैं, इसको हम यूज कर सकते हैं ताकि टेस्ट करें कि वाकई कार्बन डाइऑक्साइड आपका निकला है। जो केमिकल रिएक्शन है जो यहाँ पर हो रहे हैं वो इस तरीके से है। कैल्शियम कार्बोनेट या जो हमने मार्बल यूज किया था उस HCl के साथ जब ये मिला तो कैल्शियम क्लोराइड यानी कि वाइट प्रेसिपिटेट फॉर्म बना, और ये वाटर है और साथ में आपका कैल्शियम डाइऑक्साइड है।
अब इस कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को आपने लिया, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ इसको मिक्स किया तो कैल्शियम कार्बोनेट बना कि जो कि आपका व्हाइट प्रेसिपिटेट है, वाटर लिबरेट हुआ। तो कंक्लूजन में आप ये कह सकते हैं कि जो मेटल कार्बोनेट है ये रिएक्ट करता है डाइल्यूट एसिड के साथ ताकि कार्बन आपका डाइऑक्साइड लिबरेट हो। तो हमने देखा कार्बन मोनोऑक्साइड लिबरेट हो रहा, कार्बन डाइऑक्साइड तो हमने बाद में बनाया। तो लाइमस्टोन, चॉक, मार्बल, ये बड़े डिफरेंट फॉर्म है कैल्शियम कार्बोनेट जिस फॉर्म में मिलता है। जितने मेटल कार्बोनेट्स हैं या हाइड्रोजन कार्बोनेट है ये रिएक्ट करते हैं एसिड के साथ ताकि अब उनके सॉल्ट, वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड आपके मिल सके। Identify the acid and base whose combination forms the common salt. आपको एसिड और बेस बताना है जो कॉमन सॉल्ट बनाता है, यानी कि NaCl, जो आपके खाने में आप यूज करते हैं। फॉर्मूला इसका बताना है, केमिकल नेम बताना है सॉल्ट का, और आपको सोर्स बताना है कहाँ से इसको ऑब्टेन किया जा, जाता है या कहाँ से इसको लिया जाता है। तो इसका उत्तर ये है कि HCl एक एसिड है, सोडियम हाइड्रोक्साइड बेस है। इसको कंबाइन करेंगे HCl और NaOH को तो आपका NaCl बनता है कॉमन सॉल्ट। ये फॉर्मूला है NaCl का, सोडियम क्लोराइड का NaCl, और ये सी वाटर से हम लोग निकालते हैं। रॉक सॉल्ट क्या होता है? रॉक सॉल्ट और इसका कलर बताना है, रीजन बताना है किस कारण से, due to which it has this colour, क्यों इसका कलर इस तरीके से कलर बता के बताना है। तो ये रॉक सॉल्ट, इसका कॉमन नाम जो मिनरल का है वो है हेलाइट, केमिकल फॉर्मूला NaCl। और ये वाइट भी हो सकता है, लाइट ब्लू भी हो सकता है, येलो, ये डिपेंड करता है कि उसमें कितनी इंप्योरिटीज है, उसमें इंप्योरिटीज कितनी है। What happens when electricity is pass through brine? Brine, what is the chemical equation for it? अब देखिएगा कि ये सोडियम क्लोराइड है और ये पानी है, यदि नमक का पानी, इसमें इलेक्ट्रोलाइसिस इसका हो तो सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता है, हाइड्रोजन और क्लोरीन लिबरेट होती है, ये होता है इसमें। Explain why is hydrochloric acid a strong acid and acetic acid a weak acid. क्यों हाइड्रोक्लोरिक एसिड स्ट्रॉन्ग एसिड है और एसिटिक एसिड आपका वीक एसिड है, इसको वेरीफाई कैसे कर सकते हैं। देखिएगा HCl ये पूरी तरीके से कंप्लीटली आयोनाइज हो जाता है, यानी कि H प्लस और Cl माइनस कंप्लीटली बन जाता है एक्वस सॉल्यूशन में। जबकि एसिटिक एसिड की बात करें तो वो पार्शियली बहुत आ, मतलब पूरा नहीं होता, पार्शियली आयोनाइज हो जाता है एक्वस सॉल्यूशन में। HCl एक डार्क, बहुत गहरा लाल कलर देता है जब आप पीएच की बात करें, जबकि जो CH3COOH है, जो एसिटिक है, एसिड है, वो आपको ऑरेंज कलर देगा। इसका वेरिफिकेशन इस तरीके से होता है। Explain why aqueous solution of acid conducts electricity. ये इसलिए होता है कि जो एसिड है वो, जैसे HCl की बात कर लें, ये आयोनाइज हो, आयोनाइज हो जाता है, आयंस में टूट जाता है एक्वस सॉल्यूशन में, और ये आयन जब फ्री आयंस है तो इलेक्ट्रिसिटी आपकी कंटेन होगी।
अब चार सॉल्यूशन है A B C D, pH इनका छः, नौ, बारह और सात दिया हुआ है। अब आपको बस ये करना है, एक से लेकर तो चौदह तक जाना है, सात बीच का है, तो आप इनके नंबर यहाँ पर लिख देने, उस हिसाब से आपको बता देना है एसिडिक कौन सा है आपका और वो कौन सा है, बेसिक कौन सा है। तो इसमें आपको बताना है सबसे ज़्यादा एसिडिक कौन है, सबसे ज़्यादा बेसिक सॉल्यूशन कौन सा है, ये नंबर आपको दिए हैं। तो ए सबसे ज़्यादा आपका एसिडिक है और अगर सी को देखें ये बारह, ये सबसे ज़्यादा बेसिक है। जो इनके बीच में है वो बेसिक है और जो एक से सात के बीच में है वो आपका एसिडिक है। बस ये नंबर देखने हैं आपको। Arrange the above four solution in the increasing order of H plus concentration. तो उसके लिए आप क्या करेंगे, सी, बी, डी और ए ऐसे करेंगे, ये आपके डिक्रीजिंग ऑर्डर में है। और ये जो छः, नौ, बारह और सात है, टेन की पावर माइनस सेवन, यानी कि आपको बस ये समझना है कि ये जो पीएच है और ये सॉल्यूशन है इसमें H प्लस कितना प्रोड्यूस होगा, उस हिसाब से इसको लिखा गया है। बारह फिर नौ फिर सात प्लस फिर सात फिर छह ऐसे बनाया गया है। State the change of colour of pH paper on dipping in solution C and D. C और डी, तो पीएच पेपर क्या होगा, ब्लू हो जाएगा जब सी डालेंगे और ग्रीन हो जाएगा डी हो जाएगा, इसके पीएच के हिसाब से और इनकी वैल्यू के हिसाब से। Dry pellets of base X, base X है इसके ड्राई पैलेट्स या आप छोटे छोटे पार्टिकल्स कह सकते हैं। इसको कीप, इसको रखा गया, अब्जॉर्ब, ये आपका अब्जॉर्ब करता है मॉइस्चर और स्टिकी बन जाता है, चिप चिप चिपकाहट आ जाती है इसमें। ये कंपाउंड है, ये ये क्लोर एल्काली प्रोसेस से भी बन जाता है। आपको केमिकल नेम बताना है, फॉर्मूला बताना है इस एक्स का, ये सब आपको कैरेक्टरिस्टिक इसकी दी हुई है। आपको जो क्लोर एल्कली प्रोसेस है इसको बताना है केमिकल इक्वेशन के साथ, और आपको बताना है कि क्या टाइप का रिएक्शन यहाँ पर हो रहा है जब एक्स को ट्रीट किया जाएगा डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड से। यहाँ पर भी केमिकल इक्वेशन लिखना है। अब जब एसिड को डाइल्यूट करेंगे तो क्यों ये ऐसा रिकमेंडेड है कि एसिड में पानी मिलाइए, ना कि पानी को एसिड में मिलाइए। रिकमेंड क्यों किया जाता है? Why it is recommended that the acid should be added to water and not water to acid. पहली चीज तो ये एक्स जो है वो सोडियम हाइड्रोक्साइड है, NaOH। देखिएगा कि जब सोडियम क्लोराइड सॉल्यूशन यानी कि ब्राइन सॉल्यूशन जिसे कहते हैं, इसको इलेक्ट्रोलाइज की, इलेक्ट्रोलिसिस की जाती है तो सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता है, हाइड्रोजन और क्लोरीन गैस निकलती है, इसी को हम क्लोर एल्कली प्रोसेस कहते हैं। तो आपका ये NaOH है X, और जैसे ही इसको HCl के साथ मिलाएंगे सोडियम हाइड्रोक्साइड को आपके हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ, ये NaCl यानी कि सॉल्ट बना देगा, वाटर इसके साथ निकल जाएगा। इसी को हम न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कहते हैं। कोई भी एसिड और कोई भी बेस को मिलाएंगे तो वो आपका न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होता है। और ये जो आपका ये वाला पार्ट है ये इसलिए है, क्यों ऐसा किया जाता है, क्यों रिकमेंडेशन है कि एसिड को पानी में मिलाइए ना कि पानी को, यदि क्योंकि ये जो प्रोसेस होता है ना, पानी की एक बहुत हाई हाईली कॉन्सेंट्रेटेड चीज़ है, उसमें आप कोई चीज़ मिलाएंगे तो जैसे खासतौर पर पानी की बात यहाँ पर हो रही है, बड़ा एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता है, यानी कि उसमें हीट ज़बरदस्त पैदा होती है, बहुत हाईली एक्सोथर्मिक है। तो अगर पानी को आप एसिड में मिलाएंगे तो हो सकता है कि बॉटल एसिड की ब्रेक हो जाए या नुकसान कोई हो जाए, इसीलिए ये जो इसमें सवाल में दिया गया है वो रिकमेंडेड है। ए, एक स्टूडेंट है एक जो ड्रॉप करता है कुछ पीसेस मार्बल के, उसके पास कुछ मार्बल के पीसेस हैं डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड में जो टेस्ट ट्यूब में है, जो गैस निकलती है उसको वो पास करता है लाइम वाटर में। क्या चेंज उनको मिलेगा लाइम वाटर में और क्या होगा, व्हाट हैपन यदि एक्सेस गैस ये लाइम वाटर से पास की जाए। आपको बैलेंस केमिकल इक्वेशन से ये सारी चीजें ऑब्जर्वेशन की बतानी है। पहले समझिए कि इनके पास मार्बल है नहीं, यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट है, ये मिला रहे हैं उसको हाइड्रोक्लोरिक एसिड से, तो क्या बनेगा, कैल्शियम क्लोराइड, वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा। अब जो लाइम वाटर है वो मिल्की हो जाएगा, यानी कि दूधिया हो जाएगा, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड निकल के आई। अब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ पानी को, ये कार्बन डाइऑक्साइड को मिलाएंगे तो कैल्शियम कार्बोनेट और वाटर निकलेगी। यदि आप, अगर आपका एक्सेस कार्बन डाइऑक्साइड इसको पास किया जाए लाइम वाटर से, तो मिल्कीनेस जो दूधियापन है वो डिसअपियर हो जाएगा। क्यों, किसमें, इसमें बन जाएगा C A H C O three. देखिएगा जो सॉल्युबल है वाटर में, यानी कि C A C O three जो बना उसमें वाटर और अगर कार्बन डाइऑक्साइड आप मिलाएंगे तो आप देखेंगे एक्सेस कार्बन डाइऑक्साइड, तो कैल्शियम ये C A H C O three ये बन जाएगा, तो ये सॉल्युबल है, मिल्कीनेस चली जाएगी। Identify the compound of calcium which is yellowish white powder and is used for disinfecting drinking material. Write its chemical name and formula. क्या इस, कैसे मैन्युफैक्चर किया जाता है, आपको केमिकल इक्वेशन भी लिखनी है जो रिएक्शन हो रहा है। आपको दो अदे, दो और लिस्ट टू अदर यूजेस, यानी कि दो और इसके उपयोग बताने हैं इस कंपाउंड के। तो इसमें यह हो रहा है कि जो कंपाउंड है वो है ब्लीचिंग पाउडर C A O C L two. जो केमिकल नेम है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। ये मैन्युफैक्चर किया जाता है जब रिएक्शन होता है सॉलिड स्लेग लाइम का, जो कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, और ड्राई क्लोरीन है, उसके साथ जब हम ये दोनों को मिलाते हैं तो आपका कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड बनता है और वाटर बनता है। कहाँ कहाँ यूज होता है ये? एक तो डिसइंफेक्टेंट की तरह, साफ सफाई के लिए, और क्लोरोफॉर्म को बनाने के लिए इसका उपयोग होता है। Write the balance chemical equation of chlor alkali process. तो सोडियम क्लोराइड्स के साथ वाटर, साथ में इलेक्ट्रोलिसिस होगी तो सोडियम हाइड्रोक्साइड बनेगा, हाइड्रोजन लिबरेट होगी, क्लोरीन लिबरेट होगी। ये आपका क्लोर एल्कली प्रोसेस है। Mention the pH range within which our body work. हमारी जो बॉडी है किस पीएच रेंज में काम करती है, कैसे एंटासिड आपकी एसिडिटी को रिलीफ पहुंचाते हैं, आपको एंटासिड का नाम भी बताना है। हमारा जो स्टमक है, पेट है, उसकी पीएच है टू, टू। एंटासिड क्या करते हैं, अगर हमारी, हमारा पेट एक्सेस एसिड प्रोड्यूस कर रहा है किसी भी कारण से, एंटासिड उसे न्यूट्रलाइज करते हैं, तो हमको हाइपर एसिडिटी से हमारा बचाव होता है। साइड सोडियम हाइड्रोजन, अ, कार्बोनेट, ये एग्जांपल है एक एंटासिड का। फ्रेश मिल्क का पीएच है सिक्स, जैसी ये कर्ड बन जाती है, मतलब दही बन जाती है, पीएच इसका कैसे चेंज हो जाता है, आपको बताना है इसका आंसर। देखिए पीएच डिक्रीज हो जाएगी, कम हो जाएगी जैसे ये कर्ड बनेगा। क्यों? क्योंकि कर्ड अगर आप थोड़ा सा चख के देखें तो आप देखेंगे वो खट्टा होता है, क्योंकि उसमें लैक्टिक एसिड बन चुका होता है। एक मिल्कमैन है जो थोड़ा बेकिंग सोडा फ्रेश मिल्क में डालते हैं। अब ये जब डाल दिया तो उन्होंने दूध को दही बनने में समय लगता है। क्यों? ये बिल बनी बात है कि थोड़ा सा ज्यादा समय लगेगा, क्योंकि जब कर्ड बनना है तो आपको उसमें लैक्टोबैसिलस या फिर बैक्टीरिया का काम होना चाहिए। जब सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट यानी कि आपने उसमें बेकिंग सोडा मिला दिया तो वो जो फर्मेंटेशन का प्रोसेस है वो थोड़ा धीरे धीरे स्लोली चलेगा। Mention the nature of toothpaste, how do they prevent tooth decay. जो आप मंजन यूज करते हैं, टूथपेस्ट यूज करते हैं, ये टूथपेस्ट आपके बेसिक नेचर के होते हैं, एसिडिक नहीं होने चाहिए, एसिडिक में फिर आपके दांत डिके हो जाएंगे। ये न्यूट्रलाइज करते हैं जो एसिड आपके मुंह में बनता है, जो आपके टूथ डीके को और बढ़ाता है, यानी कि जो दांत है जो घिसने लगते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली दांत क्या है, दांत कैल्शियम ही तो है। Crystals of substance change their color on heating in a closed test tube, but regain it after some time when they are allowed to cool down. यानी कि क्रिस्टल कुछ सब्सटेंस की बात हो रही है, वो अपना कलर चेंज कर देते हैं जब उनको हम हीट करते हैं, लेकिन जैसे ही उनको हम ठंडा होने देते हैं वो अपनी चीजें रिगेन कर लेते हैं, मतलब अपनी पोजीशन, अपनी जो कलर है। आपको सब्सटेंस बताना है, फॉर्मूला भी बताना है और फिनोमेना भी बताना है। देखिए C U S O four dot five H two O, ये आपका नीला क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है। ये डर्टी वाइट हो जाएगा जब इसको हीट करेंगे, क्योंकि ये अपने वाटर मॉलिक्यूल जो ये वाले हैं इसको लूज कर देगा और ये एमॉर्फस हो जाएगा।
यानी कि C U S O four dot five H two O, जब इसको हीट करेंगे तो C U S O four बनेगा, जो कि आपका एनहाइड्रस कॉपर सल्फेट है, डर्टी व्हाइट आएगा। जो प्रीवियस था वो ब्लू है, पानी लिबरेट हो जाएगा। लेकिन जैसे ये पानी एब्जॉर्ब करेगा, सी यू एस ओ फोर के साथ पांच एच टू आ जाएंगे, ये अपने आप दोबारा ब्लू बन जाएगा। ये एटमॉस्फेयर से पानी खींच लेगा और अपने आप ब्लू बन जाएगा। अगला है name the compound whose one formula unit is associated with 10 water molecules. ऐसा कौन सा कंपाउंड है जिसका एक यूनिट 10 वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ संबंधित है, और हाउ इट इज प्रिपेयर्ड, कैसे बनाया जाता है, इक्वेशन बनाता, बनाना, बताना है आपको, और यूजेस भी बताने हैं, इसके उपयोग भी बताने हैं। तो N A two C O three dot ten H two O, ये है इसका उत्तर। इसको हम कहते हैं सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट, 10 हाइड्रेट है इसमें, तो सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट या इसको वॉशिंग सोडा कहते हैं। ये बनता कैसे है? एक सैचुरेटेड सॉल्यूशन जिसका अमोनी, अमोनिकल ब्राइन, वहां उसके ऊपर हम कार्बन डाइऑक्साइड पास करते हैं। देखिएगा कैसे बनेगा ये। एमोनिया है, वाटर है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ब्राइन है, इसका मतलब इसमें सोडियम क्लोराइड मिला हुआ है। इससे सोडियम बाइकार्बोनेट बनेगा और एमोनियम क्लोराइड बनेगा। ये जो सोडियम बाइकार्बोनेट होगा इसको हम हीट करेंगे, N A two C O three बनाएगा, H two O C O two liberate करेगा। N A two C O three फिर वाटर लेगा, टेन एच टू ओ, साथ में वॉशिंग, वॉशिंग सोडा यानी N A two C O three dot ten H two O बना देगा। काम क्या है? पहली चीज तो ये है कि ये वॉशिंग पाउडर बनाने में काम आता है, वॉशिंग सोडा, और ग्लास भी बनाने में काम आता है। ये दोनों काम है इसके। आपको एक्सप्लेन करना है जो केमिकल प्रॉपर्टी है एसिड की, और साथ में बैलेंस केमिकल इक्वेशन भी लिखने हैं। जब एक एसिड रिएक्ट करेगा मेटल कार्बोनेट से, तो कैल्शियम कार्बोनेट है, मेटल कार्बोनेट है, एसिड एच सी एल है, जब ये कंबाइंड होगा तो सी ए सी एल टू बनेगा, वाटर होगा, कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी। जब एसिड रिएक्ट कर, करेगा मेटल बाइकार्बोनेट से, ये सोडियम बाइकार्बोनेट है, ये एसिड इससे रिएक्ट करेगा, सोडियम क्लोराइड बनेगा, वाटर आएगा, कार्बन डाइऑक्साइड आएगा। When an acid react with metal oxide, तो A L two O three है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड, इसके साथ हम जब देखेंगे कि एसिड रिएक्ट होता है एच सी एल, तो A L C L three बनेगा, साथ में वाटर बनेगा। अब आपको तीन सॉल्यूशन दिए, A B C, P H इसकी 2, 10, 13। आपको बताना है कि कौन सा सॉल्यूशन जिसमें ज़्यादा हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन होगा इन तीनों में, और आपको बताना है कि एसिडिक और बेसिक कौन-कौन से होंगे। पहली चीज़ तो आप देखिए ध्यान से पीएच क्या है, तो इसमें ए जो दिख रहा है इसमें मैक्सिमम आपको ये मिलेंगे जो 10 की पावर माइनस टू मोल पर लीटर होंगे। ए इसमें, क्योंकि यहीं से हमने 2 ले लिया ना, ये 10 की पावर माइनस टू कर दीजिए, बस 10 लीजिए, ये 2 है माइनस टू कर दीजिए, इतने मोल पर लीटर होंगे। और ए इसमें एसिडिक है, जबकि ये दोनों, ये क्योंकि 7 से कम है, ये दोनों 7 से ऊपर है, तो ये दोनों बेसिक है।
एक मेटल कंपाउंड है एक्स, ये रिएक्ट करता है dilute H two S O S O four से, हाइड्रो सल्फ्यूरिक एसिड से, ताकि कुछ एफरवेसेंस पैदा हो। जो गैस निकल रही है वो जो कैंडल जल रही होगी उसको बंद कर देती है, यानी कि कंबशन, वो कंबशन नहीं सपोर्ट करती है। यदि एक कंपाउंड कैल्शियम सल्फेट है तो क्या एक्स है और क्या गैस इवॉल्व हुई, आपको बैलेंस केमिकल इक्वेशन लिखना है इस रिएक्शन का जो हो रहा है। तो इसको एक एक करके लेते हैं। सबसे पहले देखिएगा कि, कि इसमें जो एक्स है वो कैल्शियम कार्बोनेट है, गैस जो निकल रही है कार्बन डाइऑक्साइड है। कैसे? कैल्शियम कार्बोनेट जब सल्फ्यूरिक एसिड H two S O four से मिलती है तो कैल्शियम सल्फेट बनता है और एच टू और सी ओ टू निकलता है। एंटासिड बताइए और कैसे बताइएगा कि इस इंडाइजेशन या जो खट्टापन आपके पेट में रहता है, खट्टी डकारें वगैरह आती है, वो कैसे इससे रिलीव होता है। N A H C O three ये आपका एंटासिड है, ये आपके जो एसिड बन रहे हैं पेट में उसको न्यूट्रलाइज करता है। फिर एक फार्मर है जो यानी किसान, वो ट्रीट करते हैं अपनी ज़मीन को क्विक लाइम से या कैल्शियम कार्बोनेट से। क्या नेचर होगा इस सॉइल का और क्यों ये इसको ट्रीट करते हैं क्विक लाइम से? देखिए सॉइल जो है वो एसिडिक होती है बाय नेचर। अब जो किसान है वो कोशिश करेंगे कि उसको न्यूट्रलाइज कर सके एसिडिक नेचर को, क्योंकि ये फिर पौधे नहीं उग पाएंगे, तो इसलिए वो क्विक लाइम उसमें डालते हैं जो क्रॉप के लिए अच्छी होती है। What are strong and weak acids? Strong और वीक एसिड क्या होता है? ये जो आपको लिस्ट दी गई है इसमें आपको स्ट्रॉन्ग और वीक एसिड बताने हैं। तो पहले देखिए, स्ट्रॉन्ग एसिड वो एसिड होते हैं जैसे ही वो एक्वस सॉल्यूशन में डालते हैं वो कंप्लीटली आयोनाइज हो जाते हैं, जैसे HCl हो गया। वीक एसिड वो होते हैं जो पूरी तरीके से आयोनाइज नहीं होते हैं अगर उनको एक्वस सॉलिड में डाला जाए। जैसे स्ट्रॉन्ग एसिड में HCl है, HNO3 है, सल्फ्यूरिक एसिड है। वीक एसिड में आपका सिट्रिक एसिड है, एसिटिक एसिड है और फॉर्मिक एसिड है। आपको केमिकल नेम बताना है प्लास्टर ऑफ पेरिस का और केमिकल इक्वेशन बताना है ताकि आप दिखा सके रिएक्शन प्लास्टर ऑफ पेरिस और वाटर का, पीओपी जिसे कहते हैं। कैल्शियम सल्फर हेमीहाइड्रेट ये आपका केमिकल नाम है प्लास्टर ऑफ पेरिस का। ये कैल्शियम सल्फेट है, हेमीहाइड्रेट आधा किया गया है इसको, हाफ एच टू इसीलिए कह रहे हैं इसको। इसको जब वाटर के साथ मिलाएंगे तो C S O four dot two H two O बनता है। आपको शॉर्ट में बताना है कि कैसे वॉशिंग सोडा बनाया जाता है बेकिंग सोडा से। बैलेंस केमिकल इक्वेशन भी लिखने हैं इसके। तो देखिए जो सोडियम हाइड्रो हाइड्रोजन कार्बोनेट है बेकिंग सोडा, उसको हीट किया जाता है। जब सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है इसको हीट किया गया तो आपका सोडियम कार्बोनेट बना, carbon dioxide hydrogen water liberate हुआ। उसके बाद जब इस N A two C O three को फिर से इस सोडियम कार्बोनेट को रिक्रिस्टलाइन किया जाता है तो ये वॉशिंग सोडा बना देता है।
क्या कलर है F E S O four dot seven H two O crystals का, कैसे कलर चेंज हो जाता है हीटिंग पे, आपको इसके बैलेंस इक्वेशन भी बताना है। देखिए F E S O four dot seven H two O ये पेल ग्रीन कलर का होता है, मतलब ग्रीन होगा लेकिन हल्का ग्रीन होगा। और जब ये हीट किया जाता है तो एफ ई एस ओ फोर बनता है जो कि वाइट, वाइट डर्टी वाइट इसलिए कहते हैं कि पूरा वाइट नहीं दिखेगा आपको, डर्ट अगर उसमें थोड़ी सी मिट्टी मिला दी तो कैसा दिखेगा वैसे दिखाई देगा। तो ये डर्टी वाइट है जब इसको हीट करते हैं तो। आपको क्लासीफाई करना है जो आप चीज़ें आ रही है यहाँ पर, उनको सॉल्ट, जो भी सॉल्ट आ रहे हैं उसको एसिडिक, बेसिक और न्यूट्रल। तो अभी देखिए एक से लेकर सात, सात से लेकर चौदह, अगर यहाँ पर है तो एसिडिक है, यहाँ पर वो बेसिक है, सात पे वो न्यूट्रल है। तो आपके पास क्या क्या आ रहा है, न्यूट्रल में पोटेशियम सल्फेट है, सोडियम क्लोराइड है, एसिडिक में अमोनियम क्लोराइड है, बेसिक में सोडियम बाइकार्बोनेट है। एक स्टूडेंट है जिन्होंने कुछ पीसेस मार्बल के डाइल्यूट एच सी एल में डाले और इवॉल्व गैस जो है वो लाइम वाटर से पास की। आपको चेंज बताना है जो ऑब्जर्व होगा लाइम वाटर में और बैलेंस केमिकल इक्वेशन लिखनी है। तो देखिए लाइम वाटर तो पहली बात मिल्की हो जाएगा क्योंकि कैल्शियम कार्बोनेट बन चुका है। बैलेंस केमिकल इक्वेशन क्या होगी, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को जो एक्वस फॉर्म में है कार्बन डाइऑक्साइड से मिलाइए, कैल्शियम कार्बोनेट बनेगा और साथ में ये एच टू है। 2011 के तीन मार्क्स के शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है ये। What is universal indicator? Universal indicator क्या होता है? ये है मिक्सचर सिंथेटिक इंडिकेटर्स का। अगर पीएच फाइंड करना है, पीएच कहां से होता है, एक से लेकर चौदह तक होता है, है ना, कहां आपको एसिडिक होते हैं कहां बेसिक होते हैं आपको पता है। तो जो यूनिवर्सल इंडिकेटर होते हैं वो एक कॉम्बिनेशन या कह सकते हैं मिक्सचर है सिंथेटिक इंडिकेटर का, जो हम उपयोग करते हैं ताकि पीएच पता कर सके सॉल्यूशंस का। Write the chemical equation involved in the preparation of sodium hydroxide. Sodium hydroxide कैसे बनेगा? सोडियम क्लोराइड लेंगे, वाटर लेंगे, साथ में इसको डालेंगे इलेक्ट्रोलिसिस में, और ये जो प्रोसेस है इसको कहते हैं chlor alkali process. Chlor alkali process. एक गैस एक्स है जो रिएक्ट करती है लाइम वाटर से और वाई बनाती है कंपाउंड वाई, और जो ब्लीचिंग एजेंट की तरह यूज होता है केमिकल इंडस्ट्री में। आपको एक्स और वाई आइडेंटिफाई करना है, साथ में आपको केमिकल इक्वेशन भी बताने हैं जो रिएक्शन इन्वॉल्व है। इसमें क्या है कि एक ही आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है और ये क्लोरीन है, तो एक्स बना आपका क्लोरीन और साथ में क्योंकि इसमें ऑलरेडी देख दे रखा है चीजें, एक गैस है तो गैस हमने क्लोरीन बताई। अब ये बनाता है C A O C L two, ये है आपका ब्लीचिंग पाउडर, वाई आपका ब्लीचिंग पाउडर है।
Name the compound which is obtained from baking soda and used to remove permanent hardness of water. कौन सा कंपाउंड जो बेकिंग सोडा से बनाया जाता है और उसको पानी में जो हार्डनेस होती है उसको कम करने के लिए उपयोग किया जाता है। इसका केमिकल फॉर्मूला भी लिखना है और ये भी बताना है कि जब ये रिक्रिस्टलाइज करते हैं उसके एक्वस सॉल्यूशन से तो क्या होता है। तो पहले का आंसर ये है कि जो सोडियम कार्बोनेट है ये बेकिंग सोडा से बनाया जाता है और यही यूज किया जाता है ताकि हार्डनेस पानी का कम किया जा सके, रिमूव किया जा सके। केमिकल फॉर्मूला है इसका सोडियम कार्बोनेट Na2CO3। क्या होता है जब इसको रिक्रिस्टलाइज किया जाता है इसके एक्वस सॉल्यूशन से, तो ये वॉशिंग सोडा में तब्दील हो जाता है Na2CO3.10H2O। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन क्या होता है इसके एग्जांपल भी देने हैं आपको। जब भी एक एसिड और एक बेस के बीच में रिएक्शन होता है तो एक सॉल्ट बनता है और साथ में वाटर बनता है। तो ये जो सॉल्ट बना, यानी कि एसिड और बेस आपस में न्यूट्रलाइज होके एक सॉल्ट बना देते हैं, यानी कि इनकी इसकी इसकी प्रॉपर्टी चली गई है ना, इसको हम न्यूट्रलाइजेशन कहते हैं। जैसे KOH को HNO3 से करिए, HNO3 इसमें आपका एसिड है, H2SO4 sulphuric acid आपका एसिड है। ऐसे सोडियम हाइड्रोक्साइड और KOH पोटेशियम हाइड्रोक्साइड ये आपके बेसेस है। जब ये कंबाइन होते हैं तो KNO3 और Na2SO4 बन रहा है, ये दोनों सॉल्ट है, साथ में वाटर लिबरेट होता है, यानी कि इन दोनों का न्यूट्रलाइजेशन हो गया और ये बन गए। What is tooth enamel chemically? आपका जो दांत है उसके एनामल क्या होते हैं केमिकली बताइएगा, और कब ये घिसना या, या इनका कोरोजन शुरू हो जाता है। क्या होता है जब फूड पार्टिकल, खाने के जो पार्टिकल है वो आपके मुंह में या दांतों में रह जाते हैं, और वाई डू डॉक्टर्स, डॉक्टर क्यों सजेस्ट करते हैं कि टूथ पाउडर या टूथपेस्ट आप यूज करें ताकि आपका दांत का जो घिसना है या उसका डीके है या ख़त्म होना जो है वो आपका रुक जाए। पहली चीज़ तो ये समझिए कि आपका जो एनामल है मोस्टली कैल्शियम कंटेंट है उसमें, ये कैल्शियम फॉस्फेट से बना होता है, और क्योंकि हम जब खाना खाते हैं तो उसमें बहुत सारी एसिडिक चीज़ें होती हैं, और जैसी एसिड की चीज़ आएगी तो कैल्शियम आपका करोड़ होना शुरू हो जाता है, घिसना शुरू हो जाता है। तो ये करोडिंग शुरू हो जाती है आपके एसिड फॉर्मेशन जो माउथ में हो रहा है, यानी कि जो खाने के साथ जो एसिड बन गया या पेट से भी कभी-कभी एसिड मुंह में आता है। जो फूड पार्टिकल आपके या खाने के जो पदार्थ है आपके मुंह में रह गए वो एसिड बनाते हैं और वो अल्टीमेटली आपका टूथ देखे या दांतों का जो ख़त्म होना है उसको कहते हैं, वो वहाँ उसके लिए जिम्मेदार होता है। टूथपेस्ट और टूथ पाउडर ये बेसिक होते हैं क्योंकि एसिड आपका एसिड घातक है आपके दांतों के लिए। तो टूथपेस्ट और टूथ पाउडर आपके बेसिक होते हैं, ये न्यूट्रलाइज करते हैं आपके एसिड जो भी आपके दांत में, मुंह में बचा हुआ है या बना हुआ है, उसके न्यूट्रलाइज करते हैं, जिससे आपका टूथ डीके आपका बचता है। तो जो भी आपको लौंग उसमें मिलता है, उसमें बबूल मिलता है, या बहुत सारी चीज़ें जैसे और अलग तरीके के टूथपेस्ट देख लीजिए, अलग अलग चीज़ें बताते हैं उसमें, तो सारी चीज़ें होती हैं। अब अगर आपने सुना होगा आपके आपके टूथपेस्ट में क्या सॉल्ट है, तो कई चीज़ें ऐसी हैं, लेकिन अल्टीमेटली ये लौंग वगैरह तो फ्लेवर हो सकता है या थोड़ा सा और चीज़ें बढ़ जाती हैं इससे, ठीक होते हैं दांत, इसमें कैविटी वगैरह हो तो, लेकिन सेंसेशन हो तो, सेंसोडाइन जैसे है। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो दांत के ऊपर जो टूथपेस्ट लगाते हैं उसका मेन काम ये है कि वो एसिड बेस, बेसिक है बस, वो आपके एसिड को न्यूट्रलाइज करता है। मेन काम ये है, बाकी चीज़ें उसमें जितनी घटा बढ़ा सके वो, वो कंपनियों का काम है, आप, आपका यूज करने का तरीका है। प्लास्टर ऑफ पेरिस केमिकली क्या होता है, कैसे इसको प्रिपेयर करते हैं, इसके इंपॉर्टेंट यूजेस बताइए आप। पहली चीज समझ लीजिए कि पीओपी प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है वो कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट है। ये कहां से बनता है? जिप्सम को लेते हैं इसमें C S O four dot two H two, इसको तीन सौ तिहत्तर केल्विन में हीट किया जाता है। उसके बाद C S O four dot half H two, यानी कि यही प्लास्टर ऑफ पेरिस है, कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, इसी को हम कह रहे हैं। ये चौक जैसे बोर्ड पे जो हमारे टीचर्स लिखते हैं, चौक की तरह चौक इससे बनता है। बहुत सारे कास्टिंग और मोल्डिंग इसी से होती है, कई तरह के आकार मूर्तियां इससे बनती है। What is baking soda chemically called? Baking soda को केमिकली हम क्या बोलते हैं, इसका रिएक्शन बताना है जो इस प्रिपरेशन में इन्वॉल्व होगा और आपके इसको यूजेस भी बताने हैं। तो पहली चीज तो ये समझिए कि ये है sodium hydrogen carbonate, sodium hydrogen carbonate. इसको एंटासिड की तरह यूज किया जाता है, यानी कि अगर पेट में डाइजेशन, इनडाइजेशन के कारण एसिड फॉर्मेशन बहुत ज्यादा हो गया है तो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए एंटासिड का काम करता है। अब बनता कैसे है ये? अमोनिया लिया आपने, कार्बन डाइऑक्साइड है, हाइड्रोजन है और थोड़ा सा ब्राइन सॉल्यूशन यानी कि NaCl है। इससे NaHCO3 बना, NH4Cl बना। अब ये NaCO3 कार्बन डाइऑक्साइड और H2O के साथ मिलकर आपका NaHCO3 बनाता है। तो ये दोनों ही जगह NaHCO3 का फॉर्मेशन हो रहा है। What is alkali? Alkali क्या है, इसका एग्जांपल देना है। एल्कली जो सोल्यूबल बेसेस है, ऐसे बेसेस जो सोल्यूबल है, सोल्यू मतलब मिक्स हो जाते हैं, उनको हम एल्कली कहते हैं। जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड है, ये एल्कली है, ये बेस का एक नाम है, बेसेस ही होते हैं वो, उनका नाम है जो सोल्यूबल होते हैं। Why do H C L H N O three, ये जो आपके Acids हैं, ये एसिड एसिड कैरेक्टर दिखाते हैं एक्वस सॉल्यूशन में, लेकिन जो सॉल्यूशन है इनके कंपाउंड जैसे लाइक अल्कोहल ले लीजिए, ग्लूकोज ले लीजिए, वो एसिडिक कैरेक्टर शो नहीं करते। देखिए HCl, अगर मैं HCl का एग्जांपल लूं तो H प्लस और Cl माइनस ये फटाफट बना देता है जैसे ही एक्वस सॉल्यूशन में जाता है। आ, लेकिन जो अल्कोहल है, ग्लूकोज है, ये एसिडिक कैरेक्टर इसलिए नहीं दिखाते क्योंकि ये आयोनाइज नहीं होते हैं। जैसे ही एक्वस सॉल्यूशन में आप डालेंगे तो क्योंकि आयोनाइज नहीं हो रहे तो वो एसिडिक कैरेक्टर अपने नहीं दिखाते। कंपाउंड जैसे कि अल्कोहल और ग्लूकोज, ये हाइड्रोजन में होता है इसमें, लेकिन इसको आप एसिड में नहीं लेके आते। आपको एक एक्टिविटी करके दिखानी है ताकि आप ये प्रूव कर सकें। तो शुरुआत करते हैं। यहाँ पर एक बीकर लीजिए, एम वगैरह लिख लीजिएगा, एम लिख लीजिएगा, डायग्राम बनाना बहुत जरूरी है। तो एम लिखिएगा, उसके बाद आप जो प्रोसीजर है वो इस तरीके से होगा। एक बीकर लेंगे 250 ml का और इसमें दो नेल आप यहाँ पर देखिए, एक ये नेल है, दूसरा ये नेल है। ये इसको फिक्स किया एक कॉर्क के साथ, ये कॉर्क हो गया आपका। अब कनेक्ट करेंगे इस नेल को दो टर्मिनल, जो 6 वोल्ट बैटरी ले लीजिए, 6 वोल्ट बैटरी आपका, ये 6 वोल्ट बैटरी है, इससे आपने कनेक्ट कर लिया। अब कुछ पानी डालेंगे जिसमें इथेनॉल होगा, राइट, और उसके बाद आप स्विच को ऑन कर देंगे। तो पानी और एथेनॉल यहां पर है। ये एक्सपेरिमेंट फिर से हम करेंगे ग्लूकोज के साथ, यही एक्सपेरिमेंट ग्लूकोज के साथ करेंगे। अब ऑब्जर्वेशन क्या होगा इसका, जो बल्ब है वो ग्लो नहीं करेगा और नीडल जो एमीटर की है जो करंट नापती है उसमें कोई डिफ्लेक्शन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ग्लूकोज और इथेनॉल क्योंकि है तो इसमें हाइड्रोजन है, लेकिन अगर आप HCl की बात करें तो HCl एक्वस में जाते ही वो H प्लस और Cl माइनस बन जाएगा, यानी कि आयन, आयन से बन जाएगा। जहां आयंस बन, बन, मिल गए वहां इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन शुरू हो जाएगा। लेकिन ये जो दोनों है इथेनॉल और आपका ग्लूकोज, ये, ये काम नहीं कर पाते एक्वस सॉल्यूशन में, इसलिए इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर, करते हैं। तो इसका कंक्लूजन कुछ इस तरीके से होगा कि एक्सपेरिमेंट हमको बताता है कि ग्लूकोज और इथेनॉल ये आयोनाइज नहीं होते हैं एक्वस सॉल्यूशन में, जिस तरीके से ये HCl हो जाता है। इसके कारण ये आपको H प्लस आयन नहीं दे पाते हैं। H प्लस आयन नहीं है तो इसका मतलब इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं हो पाती है। इसीलिए ग्लूकोज और इथेनॉल को आप एसिड के रूप में कैटेगराइज नहीं कर पाएंगे। पीएच किसी सैंपल का जो वेजिटेबल सूप है उसका 6.5 है। ये जो सूप है किस तरीके से आपको टेस्ट होने वाला है? पहली चीज तो ये थोड़ा सा वीकली एसिडिक हो गया, इसका मतलब ये है कि ये सॉर टेस्ट होगा इसका, खट्टा, हल्का खट्टा टेस्ट होगा इसका। Which bases are called alkalis? Bases की कौन सी श्रेणी ऐसी है जो एल्कली कहलाती है? आपको एग्जांपल भी देना है एल्कलीज का। जो एल्कलीज होते हैं वो वो बेसिस होते हैं जो सॉल्यूबल है, जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड।
आपको बैलेंस केमिकल इक्वेशन लिखना है एक रिएक्शन का जिसमें सोडियम कार्बोनेट है और हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, इंडिकेट करना है फिजिकल स्टेट जो रिएक्टेंट है और प्रोडक्ट, प्रोडक्ट्स का। तो Na2CO3 हो गया ये आपका सोडियम कार्बोनेट, ये आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, ये सोडियम क्लोराइड बनाता है, यानी कि आपका सॉल्ट बन गया, और कार्बन डाइऑक्साइड और H2O, इसमें सारा फिजिकल स्टेट भी बता दिया, ये सॉलिड है, ये एक्वस है, ये एक्वस है, ये गैस है, ये लिक्विड है। बैलेंस केमिकल इक्वेशन लिखना है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन का, आपको ये फिजिकल स्टेट भी बताने हैं रिएक्टेंट और प्रोडक्ट। जैसे बहुत सारे एग्जांपल है, एक हमने यहाँ पर लिया है सोडियम हाइड्रोक्साइड और HCl, इन दोनों कंबाइंड हुए आपके NaCl और वाटर बना। NaOH आपका एक्वस स्टेट में है, HCl aqueous state में है, NaCl भी एक्वस स्टेट में है और H2O आपका लिक्विड स्टेट में है। What happens when chlorine is passed over slaked lime at 313 Kelvin? क्या होता है जब क्लोरीन को आप स्लेक लाइम के ऊपर पास करते हैं 313 केल्विन में? आपको केमिकल इक्वेशन लिखना है, रिएक्शन जो भी हो रहा है, और साथ में दो यूजेस भी बताने हैं जो प्रोडक्ट आपका निकल रहा है। देखिए कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यही आपका स्लेक लाइम है, इस पे क्लोरीन पास की 313 केल्विन पे, तो ये बन गया CaOCl2। ओके, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड कहते हैं इसको, ये वाटर बना साथ में। ब्लीचिंग पाउडर है ये आपका ब्लीचिंग पाउडर। अब ब्लीचिंग पाउडर जो है बहुत ज़्यादा इसका यूज है इंडस्ट्री में, आ, पेपर या टेक्सटाइल इंडस्ट्री में इसका बहुत यूज किया जाता है, और जो हम पानी पीते हैं उसके प्यूरिफिकेशन में भी इसका बहुत ज़्यादा उपयोग है as a disinfectant. What would be the colour of red litmus in a solution of sodium carbonate? Sodium carbonate का सॉल्यूशन है, इसमें रेड लिटमस का, का क्या कलर होने वाला है? जो रेड लिटमस है वो ब्लू में चेंज हो जाएगा सोडियम कार्बोनेट सॉल्यूशन में। कौन सी गैस इवॉल्व होती है जब सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट रिएक्ट करता है डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड से? तो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है इसमें, CO2, इसके हम फॉर्मूला भी देख चुके हैं। Curd is not kept in copper and brass utensils, why? आप देखेंगे कि कॉपर और ब्रास में खाना रखना बड़ा उचित समझा जाता है, लेकिन कर्ड को नहीं रखा जाता उसमें। क्यों? कर्ड या फिर कोई जो भी खट्टे सब्सटेंसेस होते हैं उनमें एसिड होता है, ये ब्रास और कॉपर से रिएक्ट करते हैं और सॉल्ट बनाते हैं जो शरीर के लिए घातक होते हैं, तो इसीलिए इनको कॉपर या ब्रास यूटेंसिल्स में या बर्तनों में नहीं रखा जाता। Name the gas usually liberated when dilute acid react with metal. Metal के साथ डाइल्यूट एसिड रिएक्ट होगा तो कौन सी गैस निकलेगी? What happens when a burning candle is brought near this gas? इस गैस के पास एक बर्निंग कैंडल, आप जलती हुई कैंडल ले आएंगे तो होगा क्या? एक तो यह है कि हाइड्रोजन गैस, क्योंकि हम एसिड की बात कर रहे हैं, एसिड में मोस्टली हाइड्रोजन गैस लिबरेट होती है और ये पॉप साउंड से बर्न होगी। यदि अगर जैसे आप कैंडल ले गए ना गैस के पास, इस जो जो गैस आ रही है तो पॉप साउंड से ये बर्न होगी।
What effect does an increase in concentration of H plus in a solution have on the pH of solution? अगर मान लीजिए एक सॉल्यूशन है उसमें कोई पीएच वैल्यू है, मान लीजिए H प्लस बढ़ जाता है, H प्लस आयन बढ़ जाता है, हाइड्रोजन के जो प्लस आयन है वो बढ़ जाते हैं, तो क्या होगा? जितना ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन होगा उतना पीएच कम हो जाएगा इस सॉल्यूशन का। Which one of these has higher concentration of H plus ion? किसमें ज्यादा है? वन मोल आपका HCl है, वन मोल आपका CH3COOH है। देखिए वन मोल HCl जो है उसमें ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन होगा H प्लस आयन का। ये एसिडिक है, ये वीक एसिड एसिड है। Why does 1 M HCl solution have a higher concentration of H plus ion than this 1 M of C three C H three C O H? ये इसका रीजन भी है, इस सवाल का रीजन भी यहाँ आ रहा है। ये इसलिए कि जो एक मोल होता है उसमें ज्यादा ज्यादा H प्लस आयन होते हैं, क्योंकि ये H, HCl पूरी तरीके से आयोनाइज हो जाता है एक्वा सॉल्यूशन में। जैसे मैंने आपसे कहा कि C H three C O H weak acid है, तो ये पूरी तरीके से H प्लस सारे सारे के सारे नहीं बन पाते, और HCl जो होता है वो पूरी की पूरी तरीके से H प्लस और Cl माइनस में विभक्त हो जाएगा, इसलिए H प्लस आयन का पूरा कॉन्सेंट्रेशन मिलेगा आपको। Which gas is generally liberated when a dilute sulfuric acid or dilute hydrochloric acid sorry react with active metal? तो एक्टिव मेटल के साथ जब जैसे अगर आप HCl हाइड्रोक्लोरिक एसिड को किसी भी एक्टिव मेटल जैसे Z जिंक के साथ कंबाइन करेंगे तो जिंक क्लोराइड तो बनेगा, साथ में हाइड्रोजन गैस लिबरेट होगी। तो हाइड्रोजन गैस लिबरेट होती है जब भी एक्टिव मेटल आपके किसी एसिड जैसे डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ इसको रिएक्ट कराया जाता है। अब what is the colour of litmus in solution of ammonium hydroxide? Ammonium hydroxide में लिटमस कलर क्या होगा? रेड लिटमस जो है वो ब्लू में चेंज हो जाएगा अमोनियम हाइड्रोक्साइड में अगर आप इसको रखेंगे तो। What is meant by water of crystallization of a substance? किसी भी सब्सटेंस में पानी, क्रिस्टलाइजेशन का पानी क्या होता है, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन क्या होता है? आपको एक एक्टिविटी बतानी है ताकि आप बता सके, दिखा सके कि जो ब्लू नीले कलर का जो कॉपर सल्फेट क्रिस्टल है उसमें वाटर होते वाटर होता है क्रिस्टलाइजेशन। तो हम क्या कहां से शुरुआत करते हैं, हमारा एम क्या है? जो वाटर मॉलिक्यूल, पहली चीज पहली चीज तो ये पहले वाले का सवाल का जवाब दे दें। जो वाटर मॉलिक्यूल अटैच्ड होते हैं, एसोसिएटेड होते हैं, लिंक होते हैं एक किसी क्रिस्टलाइन सब्सटेंस से, उसे हम वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन कहते हैं। तो एम हमारा कुछ इस तरीके का है कि हम बताना चाहते हैं कि जो क्रिस्टलाइन सॉल्ट है उसमें वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन होता है। तो इसके लिए क्या क्या चाहिए होगा हमें, एक तो ब्लू ये विट्रियोल कहते हैं इसको, C S O four dot five H two O, boiling tube, burner, cork, delivery tube, test tube और क्लैम्प स्टैंड, वो सारी चीज़ें आप यहाँ देख रहे हैं। ये आपका बर्निंग ट्यूब है, ये वाटर वेपर यहाँ देख रहे हैं, ये क्रिस्टल और ब्लू विट्रियोल है, ये बर्नर है, ये कॉर्क है, ये होल्डर है।
तो हम क्या करेंगे, आ, कुछ ग्राम, जैसे दो ग्राम C U S O four dot five H two लेंगे बॉइलिंग ट्यूब में, जिस जो क्लैम्प स्टैंड में फिटेड है, कलर देखेंगे इसको। अब कॉर्क लगा देंगे और जो डिलीवरी ट्यूब है, जो बेंट है राइट, दो राइट एंगल इस तरीके से, ये एक टेस्ट ट्यूब में डिप होगा इस तरीके से। अब हीट करेंगे क्रिस्टल बॉइलिंग बॉइलिंग ट्यूब में। अब जो वाटर वेपर निकलेंगे उसको हम कंडेंस करा लेंगे इस टेस्ट ट्यूब में। अब इसको कूल करेंगे क्रिस्टल को और फिर उसके बाद हम कुछ ड्रॉप पानी के इसमें डालेंगे। ऑब्जर्वेशन ये होगा कि जो वाटर वेपर है वो कंडेंस हो जाएँगे टेस्ट ट्यूब में और जो कलर है ब्लू क्रिस्टल का वो व्हाइट हो जाएगा। उसके बाद आप जैसे ही पानी डालेंगे इस एनहाइड्रस कॉपर सल्फेट में, वो दोबारा अपना ब्लू कलर ले लेगा। केमिकल रिएक्शन कुछ इस तरीके से है, C S O four dot five H two है, इसको आप हीट करेंगे तो सी एस ओ फोर बनेगा जो कि व्हाइट है और फाइव एच टू बनेगा। तो ब्लू विट्रियोल से ये आपका व्हाइट बनेगा। कंक्लूजन ये है कि जो क्रिस्टलाइन सब्सटेंस होते हैं उनमें वाटर होता है क्रिस्टलाइजेशन का, जो हीटिंग से लॉस हो जाता है, उसके दोबारा आप उसमें मिला सकते हैं। एक कंपाउंड है जिसको प्रिपेयर किया गया जिप्सम से, उसकी प्रॉपर्टी है हार्डनिंग, हार्ड हो जाता है जब इसको मिक्स किया जाता है प्रॉपर पानी की क्वांटिटी से। आपको कंपाउंड बताना है, केमिकल इक्वेशन बताना है और इसके यूजेस भी बताने हैं। तो पहला है ये पीओपी, प्लास्टर ऑफ पेरिस। इसका रिएक्शन कुछ इस तरीके से बनाया जाता है जिप्सम से। तो C S four dot two H two O है, इसको तीन सौ तिहत्तर केल्विन पे अगर हम गर्म करें तो प्लास्टर ऑफ पेरिस यानी कि C S O four dot half H two O बनता है और साथ में वाटर लिबरेट होता है। और जो हमारे कभी हड्डी टूट जाती है तो डॉक्टर प्लास्टर लगाते हैं, वो प्लास्टर ऑफ पेरिस ही होता है और ये आपका प्लास्टरिंग के लिए यूज होता है। बहुत और जगह भी इसका यूज है, मूर्ति वगैरह बनाने के काम में आता है, क्योंकि एक बार आपने इसको गीले से, गीले के बाद मोल्ड कर दिया, आकृति दे दी, तो वो हार्ड हो जाता है। फिर name the products form in each case. कब कौन कौन से प्रोडक्ट बनेंगे जब हाइड्रोक्लोरिक एसिड रिएक्ट कर दिएगा कॉस्टिक सोडा से, सोडियम हाइड्रोक्साइड से, तो इससे क्या होगा, सोडियम क्लोराइड बनेगा, यानी कि सोडियम क्लोराइड और वाटर बनेगा। ग्रैनुलेटेड जिंक रिएक्ट करता है कॉस्टिक सोडा से, तो ये आपका जिंक है, ये कॉस्टिक सोडा यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्ट कर रहा है, सोडियम इसको साथ कंबाइंड होगा यानी कि सोडियम जिंकेट बनाएगा और हाइड्रोजन गैस लिबरेट होगी। कार्बन डाइऑक्साइड को पास किया जाएगा लाइम वाटर से, यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है लाइम वाटर, उसके ऊपर हमने कार्बन डाइऑक्साइड पास किया तो C S U C O three बनेगा, यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट जो कि व्हाइट प्रेसिपिटेट होता है, सफेद प्रेसिपिटेट होता है और साथ में पानी निकलता है। तो ये इंपॉर्टेंट सवाल और बोर्ड के क्वेश्चंस थे जो इस चैप्टर के हमने देखे। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।